हेलो स्टूडेंट्स, अभी आपके सबके मॉक टेस्ट चल रहे हैं और आप घर पर बैठ करके मॉक टेस्ट दे रहे हो। कुछ स्टूडेंट्स ऑनेस्टली दे रहे हैं और मैक्सिमम स्टूडेंट्स जो हैं वो अपने पेरेंट्स को सिर्फ शो करने के लिए उनको पागल बना रहे हैं और अपने ही साथ में धोखा कर रहे हैं, यानी कि वो खिलवाड़ कर रहे हैं। स्टूडेंट्स, ऐसा बिल्कुल मत करिए। ऐसा करके आप अपने आप को ही धोखा दे रहे हैं, अपने आप का ही नुकसान करवा के ले रहे हैं। मैं भी आपको एग्जाम्पल से बताऊंगा कि क्या कैसे कर रहे हैं स्टूडेंट। हमारे रैंक रेजर टेस्ट सीरीज के अंदर भी हमने पूरा डेटा निकाल करके आपको बताएंगे कि ये देखो, इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये किस तरीके से खिलवाड़ कर रहे हैं। मत करिए स्टूडेंट्स। हमने rank raiser test series start करी है इसलिए क्योंकि आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो, आप टेस्ट देने के बाद में अपने जो भी डाउट्स हैं उनको आप डिस्कस करें, या उसको डिस्कस करने के लिए हमने लाइव डिस्कशन आपके सामने रखा है, उसमें आप अपीयर हो करके आप अपनी गलतियों को पकड़ सको, उनको इंप्रूव कर सको और लास्ट डेज के अंदर अपने आप को बहुत अच्छा बना सको, जिससे कि आप बहुत अच्छी रैंक हासिल कर सको, सेलेक्ट हो सको। तो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं उन एग्जाम्पल्स को जिन्होंने चीटिंग की है। देखिए स्टूडेंट, मत करिए चीटिंग, कोई फायदा नहीं है उसको करने का, है ना। ये देखो, ये मैंने अपने सामने नाम तो हमने नहीं डाले हैं, लेकिन कैटेगरीज डाली हैं, जैसे येलो कैटेगरी आपके सामने, ब्लू कैटेगरी और ये ग्रीन कैटेगरी। अब आप देखिए, येलो कैटेगरी के वो स्टूडेंट्स हैं जो आप देखिए उन्होंने टेस्ट जो दिया है, ये आप 2 आवर्स 29 और 50 सेकंड्स के अंदर दिया गया टेस्ट है, ओके। अब ये देखिए 16 मिनट, 18 मिनट, 27 मिनट, इनमें से हमने बीच में एक फोटो खींच लिया। और ये जैसे बेसिकली मैं दिखाऊं तो आपको 16, 18 और 27 मिनट वाले जो ये स्टूडेंट्स हैं इनके बारे में मैं बोलना चाहूंगा। बेसिकली तीन नाम तो हम एक्सप्लोज नहीं कर रहे हैं, लेकिन ऐसे कई सारे स्टूडेंट्स जो हैं जो ऐसा कर रहे हैं, यानी कि वो पेपर को इतने टाइम में कैसे कर सकते हैं, क्योंकि ये दो बार पेपर दे रहे हैं। पहली बार में आप पूरे आंसर देखें, दूसरी बार में आप जाकर के आंसर टिक करके आगे। ह्यूमनली पॉसिबल है क्या ये इतना स्कोर करना? दिख रहा है आपको ये इतने मिनट में इतना score, 608 in 18 minutes, how it is possible, है ना। तो ये काम मत करिए स्टूडेंट्स। आप लोगों को हम mock test series, rank raiser test series अगर दिए हैं या फिर आप मॉक टेस्ट अभी दे रहे हो तो उसको एक सिंसियर होकर के एक पैटर्न के अंदर देना बहुत जरूरी है, तब तो आपको बेनिफिट मिलेगा। उन सीरीज से मैं आने वाली प्रॉब्लम को दूर करोगे, रिवाइज करोगे, पढ़ते रहोगे, सीखोगे तो आपको आंसर्स आएंगे और आपका रैंक भी आएगा और आपके मेन एग्जाम के अंदर भी आपका अच्छा स्कोर आएगा। तो आप वो काम करिए, आप चीटिंग वाला काम मत करिए। अब हम बात करते हैं जैसे कि ये वाले, अब इनका हमने एनालिसिस किया है, ये तो है चीटिंग वाले, उनको मैंने बोल दिया। अब ये देखो, हमने ब्लू कैटेगरी के स्टूडेंट बनाए। बेसिकली ये दो स्टूडेंट देखिए जिन्होंने ऑनेस्टली पेपर दिया है, जैसे ये 2 आवर्स और ये 2 आवर्स 59 मिनट में इनका स्कोर ये है 550 के आसपास। अब ये जो ऑनेस्टली टेस्ट दे रहे हैं, ऐसे कैंडिडेट को क्या करना चाहिए इस मोमेंट पर? इनको बस थोड़ा सा 100 मार्क्स ऐड करना है अपने स्कोर में। ऐसा वो इसलिए नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि या तो उनका रिवीजन अच्छे से नहीं हो रखा है, उनका कंसेप्ट उनको याद नहीं आ रहा है, या फिर टेस्ट प्रैक्टिस इतनी अच्छी नहीं की उन्होंने अब तक, इस वजह से ये स्कोर आ रहे हैं। तो उनके पास मौका है, बिल्कुल ये इंप्रूव कर सकते हैं। आने वाले दिनों में अपने आप को अच्छे से पढ़ाइए, अपने आप को सिखाइए और उसकी हेल्प हम लोग कर रहे हैं, तो हमें देखिए हमारे टेस्ट सीरीज के थ्रू आप अपना नंबर इंप्रूव कर सकते हैं। तो बस मेहनत करने की जरूरत है, आप भी अपना स्कोर एलिवेट कर सकते हैं। अब हम आते हैं इन कैंडिडेट्स के पास में। ये जो कैटेगरी वाले कैंडिडेट हैं ये भी ऑनेस्ट हैं, ये भी पेपर दे रहे हैं, लेकिन एक्चुअली इनके साथ प्रॉब्लम ये है कि इनका स्कोर इतना कम क्यों आ रहा है। जैसे 140, 300, 229, ये वो कैटेगरी के स्टूडेंट हैं जिन्होंने या तो पूरा सिलेबस कंप्लीट नहीं किया या उन्होंने अच्छे तरीके से पढ़ाई नहीं करी, उनके कंसेप्ट उन्होंने सीखे ही नहीं है थ्रू आउट द ईयर. तो अब वो स्टूडेंट्स इस टाइम पर क्या करने चाहिए, तो उनको अभी फोकस करना चाहिए जो मोस्ट वेटेज वाले जो चैप्टर्स हैं उनको पढ़ो, उनको रिवाइज करो और उनके ऊपर ध्यान दो, जिससे कि आपका स्कोर अच्छा खासा एलिवेट हो जाए। तो ये काम करना है तीनों कैटेगरी वालों को। हमने तीनों कैटेगरी से क्या क्या करना है वो आपको बता दिया। और भी आपको अगर इसी तरीके से और टेस्ट आपको देने हैं और आपको अपना स्कोर इंप्रूव करना है तो हमारी रैंक रेजर टेस्ट सीरीज का मेंबर आप लोग बन सकते हैं। अभी हमारे पास में एक क्वेरी रेज हो रही है, वो ये हो रही है कि सर आपकी टेस्ट सीरीज सुपर्ब है, हमें मजा आ रहा है, लेकिन अब तीन टेस्ट निकल चुके हैं, हम आपका फर्स्ट टेस्ट से ही स्टार्ट करना चाहते हैं, तो क्या वो एक्सेस हमें मिल सकता है? अगर हम two hundred double nine rupees अगर पे करते हैं तो क्या टोटल टेन टेस्ट, जो तीन टेस्ट हो चुके हैं वो भी दे सकते हैं? तो बिल्कुल आप दे सकते हैं, ऐप के ऊपर प्रेजेंट है, आप कोई भी टाइमिंग में वो टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हैं कितनी भी बार, लेकिन ऑनेस्टी के साथ में वहां पर अपीयर हुई है और ऑनेस्टी रखिए तो आप डॉक्टर बनोगे, अदरवाइज नहीं बनोगे। और अगर आपको अगर आप चाहते हो कि सर हम ये टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं तो हम कैसे ज्वाइन करें उसको, तो आप preponline App डाउनलोड कर लो, उसमें कोर्सेज पे क्लिक करो, कोर्सेज में रैंक रेजर टेस्ट सीरीज का एक ब्लॉक दिखेगा, उसको क्लिक करो, उसमें नीचे डिटेल लिखी हुई होगी, वर्ड लिखा होगा डिटेल, उस वर्ड डिटेल को क्लिक करो तो उधर साइड में सारा इंफॉर्मेशन आ जाएगा कितने रुपए का, दो सौ निन्यानवे रुपए का है, और नीचे बाय वाला ऑप्शन आएगा, उसको बाय के ऊपर क्लिक करके आप खरीद लीजिए पैसे दे करके। तो बिल्कुल ईजी है। तो बिल्कुल अपने आप को लास्ट मोमेंट पर एकदम ऑनेस्ट रखिए, अच्छे से पढ़ाई करिए, मॉक टेस्ट अच्छे से दीजिए, इंप्रूव करिए, गलतियों से सीखिए।